चलिए आज कुकर में paneer biryani बनाते हैं। नमस्कार दोस्तों, Poonam Ki Jhatpat Rasoi में आपका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और अपने विचारों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर व्यक्त करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कुकर में paneer biryani. इसके लिए मैंने आधा किलो पनीर को लिया है, क्यूब्स में काट कर अच्छे से इसे गोल्डन बिल्कुल फ्राई कर लिया है। और इसमें मैंने गाजर और आलू को भी डाला, ये ऑप्शनल है। और आधी छोटी चम्मच इसमें हल्दी को डाला है, एक छोटी चम्मच नमक और ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट एक बड़ा चम्मच डाला है और एक मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट डाला है। दो बड़ा चम्मच मैंने गाढ़ी दही को डाला है, दही बिल्कुल गाढ़ा है। और बिरयानी मसाला आ, मैंने एक छोटी चम्मच डाला है, धनिया एक छोटी चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च एक छोटी चम्मच और मैंने काली मिर्च को एक छोटी चम्मच डाला है। और ये मैंने कुछ खड़े मसालों को लिया है, ये देखिए मैंने छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, जावित्री, तेज पत्ता और काली मिर्च को लिया है। और इन सभी मसालों को भी मैं इसमें डाल दूँगी। ये देखिए मैंने डाल दिया है। और अब इसमें आधा नींबू का रस इसमें निचोड़ देना है। और ये दो बड़ा चम्मच इसमें मैं धनिया और पुदीना को बारीक काट कर डाल दूँगी। और इन सभी सामग्रियों को अच्छे से हमें अपने हाथों की सहायता से अच्छे से हमें मिला लेना है, बिल्कुल हल्का सा दबा दबा कर। और इसे ढककर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। और कढ़ाई में मैंने लगभग तीन बड़ा चम्मच देसी घी लिया है, आप चाहे तो रिफाइंड भी ले सकती हैं। और दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने लंबाई में काटा है, इसका मैं बिरिस्ता बनाऊंगी। इससे मैं बिल्कुल गोल्डन ब्राउन इसे फ्राई कर लूँगी। ये देखिए बिल्कुल हमारा प्याज हो चुका है गोल्डन ब्राउन। और इसमें मैं ये जो हमारा पनीर है इसे मैं डाल दूँगी। डालने के बाद इसे शुरू में थोड़ा तेज़ आंच पर चलाना है, फिर आंच को हमें धीमा कर देना है। इसका जो पानी है, पानी को थोड़ा सुखा लेना है। ये देखिए पानी लगभग हमारा सूख चुका है, थोड़ा सा इसमें पानी और रह गया है, उसे भी हमें सुखा लेना है। ये देखिए ये बिल्कुल अब इसका पानी निकल चुका है। ये देखिए इस तरीके का रहना चाहिए।
और ये देखिए चावल को मैंने अच्छे से लगभग आधा घंटा भिगोकर और इसे धोकर छान लिया है और कुकर में मैं इसे डाल दूँगी। और मैंने जितना ये देखिए चावल अच्छे से फूल गया है हमारा और जितना चावल लिया है, ये देखिए मैंने एक कप चावल लिया है तो इसमें लगभग मैं पौने दो कप मैंने इसमें पानी डाला है, दो कप से कुछ कम, और नमक आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। और अब ये जो हमारा पनीर है इसे मैंने डाल दिया है चावल के ऊपर और इसके ऊपर फिर से एक बड़ा चम्मच मैंने धनिया और पुदीना को बारीक काट कर डाल दिया है। और कुकर का ढक्कन लगाने के बाद इसे एक सीटी लगा लूँगी। ये देखिए एक सीटी लग चुका है और इसका हवा निकलने के बाद ये देखिए इसके ढक्कन को मैं निकाल रही हूँ। और ये देखिए ये हमारा शानदार सा कुकर में झटपट paneer biryani बनकर बिल्कुल तैयार है। दोस्तों बहुत जल्दी ये paneer biryani बन जाता है और खाने में बेहद स्वादिष्ट। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। यदि अच्छा लगे आपको तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for.